मित्रों नमस्कार, मैं पंडित Lal Bahadhur Shukla Jyotish Kendra YouTube चैनल के माध्यम से आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत करता हूं। मित्रों, आज के हमारे Shukla Jyotish Kendra YouTube चैनल का ज्योतिष का विषय है कोरोना जैसी महामारी से बचने के लिए यह ज्योतिष उपाय और टोटका। जैसा कि मित्रों जानते हैं कि आज हमारे सारे विश्व में कोरोना वायरस ने एक महामारी का रूप ले लिया, लेकिन हमेशा प्रकृति में आने वाला कोई संकट या विपत्ति हमारे जीवन के पूर्वार्ध अर्थात पिछले जन्म के वजह तथा विश्व में पूरे संसार में फैली गतिविधियां इसके लिए जिम्मेदार होती। हम अपने जीवन में नियम और संयम का जब पालन नहीं करते, प्रकृति के नियम का उल्लंघन करते हैं, तो इस प्रकार की महामारी का रूप हमारे सभी के जीवन में सामना करना पड़ता है। आज हम कोरोना वायरस के वजह से इस मोड़ पर खड़े हैं कि अगर हमने देश और जनता का साथ ना दिया तो शायद ये महामारी हमारे सभी के परिवार, बच्चों पर तथा पूरे विश्व पर एक संकट पैदा कर रही है। इसीलिए इस कोरोना वायरस के चलते हमें जनता का सहयोग देकर के अपने घरों में बैठना आवश्यक है, जिससे कि इस महामारी को हम अपने हिंदुस्तान या पूरे विश्व में फैलने से रोकें। जैसा कि मित्रों, मेरा आज का विषय है कि आप अपनी सुरक्षा ज्योतिष के हिसाब से किस प्रकार कर सकते हैं, इसके विषय में बताने जा रहा हूं। जैसे कि पिछले साल का संवत जो था 2000 सन 2019 यानी संवत 2076 का, उस समय संवत का राजा शनि था और मंत्री सूर्य था। राजा शनि और शनि और सूर्य में हमेशा संबंध जो होता है पिता पुत्र का है, लेकिन दोनों में एक दूसरे के प्रति नफरत, एक प्र-, दोनों के प्रति द्वेष है। अर्थात शनि हमेशा सूर्य भगवान के साथ द्वेष रखते हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ी ज्योतिष तथा ये धार्मिक विचार है, धार्मिक मान्यता है, सूर्य पुराण में भी इसका मिलता है। तथा शनि के विषय में भी आपको सूर्य के साथ और शनि का क्या आपस में कारण है, क्योंकि शनि को हम अपने जीवन पर, पैरों पर तथा शारीरिक जीवन के बीमारियों पर, जो अनेक प्रकार की बीमारियां होती हैं, उनको मानते हैं। और सूर्य का संबंध जो होता है वो मस्तिष्क पर और आत्मा पर होता है, और शनि का संबंध नौकर पर, चा-, नौकर चाकर पर, कर्मचारी वर्ग पर, जीवन के पैरों पर इसका संबंध होता है, अर्थात शारीरिक तौर से पैरों पर संबंध होता है। अर्थात इसीलिए इस वायरस को एक दूसरे के संपर्क में आने से, जिसको कहा जाता है छूत की बीमारी, शनि का संबंध हमेशा ऐसी बीमारियों से होता है जो एक दूसरे के द्वारा फैलती है। इसीलिए 2019 में इस कोरोना वायरस का प्रारंभ हुआ। मांसाहारी इत्यादि चीजों का सेवन करने से तथा अनैतिक कर्म करने की वजह से, धर्म की मान्यता ना मानने की वजह से चीन के द्वारा सर्वप्रथम इस वायरस का फैलाव हुआ और पूरे विश्व में आज ये वायरस फैल चुका है। लेकिन क्योंकि राजा शनि थे और मंत्री सूर्य थे, लेकिन शनि अपनी उपयोगिता या अपनी अभिमान दिखाते हुए मंत्री सूर्य देवता को उन्होंने कुछ करने नहीं दिया और देश में इतना बड़ी महामारी के रूप में कोरोना वायरस ने जन्म ले लिया। अब मित्रों, हम बताते हैं कि आप इस कोरोना वायरस से ज्योतिष उपाय के द्वारा किस प्रकार बच सकते हैं। जैसा कि बारह राशियां होती हैं और हर मनुष्य की नाम राशि के हिसाब से उसकी जन्म राशि या नाम राशि के हिसाब से उसकी राशि चयन होती है। जैसा कि मैंने कहा कि सूर्य का संबंध आत्मा से और मस्तक के ऊपरी भाग से, आंखों से और गले से लेकर के मस्तक संबंध होता है। और जो कोरोना वायरस है, मुख्यतः विज्ञान के द्वारा ये मुख के मुख के द्वारा ही वायरस ये प्रवेश करता है। इसीलिए देखते हैं कि आज मास्क लगा करके हम इस महामारी से बच सकते हैं, किसी के संपर्क में न जाने से इस महामारी से बच सकते हैं। इसीलिए सभी ग्रहों में राजा सूर्यदेव को सर्वप्रथम स्थान दिया गया है। अर्थात सूर्यदेव जो हैं सभी ग्रहों के अधिष्ठाता और सभी ग्रहों के राजा हैं। इसीलिए सर्वप्रथम मैं एक मंत्र बताता हूं, इस मंत्र को आप करके इस कोरोना वायरस की महामारी से बच सकते हैं। रोज नित्य इस मंत्र को आप 108 बार करिए और सूर्य भगवान को अर्घ प्रदान करिए, क्योंकि सूर्यदेव जो है जीवन में स्वास्थ्य के कारक है। अर्थात आत्मा अगर आपकी मजबूत है, आत्मबल आपके अंदर है, तो इस कोरोना महामारी से आप अवश्य बच सकते हैं। इसलिए आप इस मंत्र को ओम नमो भास्कराय, ओम नमो भास्कराय अस्माकम सर्व ग्रहणम पीड़ा नासाय कुरु कुरु स्वाहा। ओम नमो भास्कराय अस्माकम सर्वग्रहणम पीड़ा नासाय कुरु कुरु स्वाहा। अगर मित्रों मित्रों आप सर्व सर्व परिवार के लिए ही अपने, अगर अर्थात परिवार में कोई जैसे बच्चा या आपकी पत्नी, आपका पुत्र या पुत्री, आपका घर का परिवार, माता पिता, अगर इस मंत्र को नहीं जाप कर सकते, आप उनके लिए सबके लिए अनुष्ठान करने, करना चाहते हैं, तो जहां अस्माकम लिखा है, अस्माकम मैंने मंत्र का उच्चारण किया अस्माकम, उस जगह पर आप अस्माकम ना करके सर्व परिवार, अपने सभी परिवार के लिए भी कह सकते हैं। सर्व परिवार सर्वग्रहणम पीड़ा नासाय कुरु कुरु स्वाहा। सूर्य भगवान को नमस्कार करके आप इस मंत्र को बैठ करके 108 बार जाप करें और सामने आप गड़बी में जल रख रहे, शुद्ध जल बन रख, रख लीजिए। उसमें थोड़ा सा अगर आपके पास मिष्ठान, कोई चीनी या गुड़, कोई भी आवश्यक चीज, कोई जरूरी नहीं कि आप किसी चीज को विशेष रूप से ढूंढें, और उसको रखने के पश्चात 108 बार इस मंत्र का जाप करने के बाद सूर्य भगवान को अर्घ प्रदान करें। देखेंगे कि आपके पूर्ण परिवार की, संपूर्ण परिवार की इस महामारी से, कोरोना वायरस से रक्षा होगी, क्योंकि जीवन में स्वास्थ्य का और जीवन में आपको प्रत्यक्ष जो दर्शन होते हैं सूर्य भगवान को ही होते हैं।
सूर्य की किरणें आज हमारे इस शरीर पर नहीं पड़ रही कि जैसे कि गर्मी नहीं पड़ रही। मौसम का देख रहे हैं कि कभी गर्मी और कभी सर्दी का चयन हो जाता है, मौसम एक तरीके का नहीं है। इसीलिए इस वायरस का अत्यधिक हमारे जीवन पर बुरा प्रभाव पड़ रहा है। मित्रों, आप इस उपाय को करके कोरोना वायरस के विपत्तियों से अपने परिवार को और खुद को, स्वयं को और पूरे विश्व को बचा सकते हैं। जैसा कि इस बार का संबंध जो है राजा बुध को दिया गया और मंत्री चंद्रमा का पद प्रदान किया गया है। अभी 14 अप्रैल बैसाखी के दिन से मंत्री का पद चंद्रमा को प्राप्त हो जाएगा, राजा का पद बुध को प्राप्त है। लेकिन इस बार ज्योतिष के हिसाब से नया संबंध आपके जीवन में, हमारे सभी के जीवन में, पूरे विश्व के जीवन में अच्छा प्रभाव देगा। लेकिन जब तक इस महामारी को हम फैलने से तभी बचा सकते हैं जब हम देश के साथ सहयोग करके लॉकडाउन जो है बंद है उसमें सहयोग करें, अपने घरों पर बैठें और मेरे बताए गए इस ज्योतिष उपाय से आप करके आप इस महामारी से सारे विश्व को, अपने इस भारत देश को, अपने परिवार को, अपने रिश्तेदारों को और खुद को, स्वयं को बचा सकते हैं। मेरा यह बताया ज्योतिष उपाय आपको अवश्य पसंद आया होगा। आप मेरे इस बताए गए ज्योतिष उपाय को अपने दोस्त मित्रों में सभी को शेयर करें, जिससे उनको भी लाभ हो और आपको भी लाभ हो। मित्रों, इस Jyotish Vichar के साथ हम Shukla Jyotish Kendra से आपसे विदा लेते हैं। फिर से एक नया उपाय और टोटका लेकर कुछ समय पश्चात फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए मित्रों नमस्कार।